नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA ACADEMY पर। देखिए, हमारा जो है प्राचीन भारतीय इतिहास का लेक्चर चल रहा था, जिसमें हम बात कर रहे थे फिलहाल प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के स्रोतों के बारे में। और अपने पिछले लेक्चर में हमने देखा पुरातात्विक स्रोतों को लेकर के, और आज अपने इस लेक्चर में हम बात करेंगे साहित्यिक स्रोतों के बारे में। तो शुरू करते हैं, और शुरुआत करने से पहले वही घिसी पिटी बात आपके लिए और मेरे लिए सर्वाधिक आशावादी बात की, लेक्चर को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और साथ ही साथ अन्य मित्रों को भी शेयर जरूर करिएगा। ठीक है, देखिए चैनल की ग्रोथ आप पर ही डिपेंड करती है, तो फिलहाल ये सब बातें आप लोग समझते ही हैं, कहने और करने की बातें नहीं हैं। ठीक है, तो यहाँ हम बात करते हैं, देखिए अपने पिछले लेक्चर में हमने पुरातात्विक स्रोतों को तो देख लिया, यानी कि जो भारतीय इतिहास के अध्ययन स्रोत थे वे दो भागों में मुख्यतः डिवाइड किए गए, एक तो पुरातात्विक स्रोत और दूसरे साहित्यिक स्रोत, जिसमें पिछले लेक्चर में हमने पुरातात्विक स्रोतों के बारे में बात कर ली और अपने आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे साहित्यिक स्रोतों की। देखिए, साहित्यिक स्रोतों को फिर से दो भागों में बांटा गया, एक तो भारतीय साहित्य और दूसरे विदेशी साहित्यों में। विदेशी साहित्यों में प्रमुख रूप से विदेशी यात्रियों के विवरण शामिल रहे, ठीक है, और भारतीय साहित्यों को भी फिर से तीन भागों में बांटा गया। फिलहाल इनके बारे में अभी देखते हैं, पहले यहाँ जान लीजिए जो विदेशी यात्रियों के विवरण रहे ना, इनको तीन भागों में डिवाइड किया गया, एक तो यूनान एवं रोम के लेखकों में, दूसरे चीनी लेखकों में और उसके बाद अरबी लेखकों में। यूनान और रोम से आए लेखकों में प्रमुख रूप से रहे मेगस्थनीज, टालमी, हेरोडोटस, निरियाकस, अरिस्टोबुलस और अन्य। और इसके अलावा चीन से आए लेखकों में फाहियान, ह्वेनसांग, इत्सिंग प्रमुख रूप से शामिल रहे। तो अरबी लेखकों में आपको मिलेंगे अल सुलेमान, अल मसूदी और इब्न बतूता। फिलहाल इनके बारे में अभी अंत में बात होगी इसी लेक्चर में और थोड़ी डिटेल से जानकारी होगी। यहाँ देखिए भारतीय साहित्यों के बारे में थोड़ा लंबा है तो आराम से समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है, ध्यान इधर उधर मत भटकाइएगा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। देखिए, भारतीय साहित्य को तीन भागों में बांटा गया, एक तो धार्मिक साहित्य, दूसरे धर्मनिरपेक्ष साहित्य और तीसरा स्थान रहा संगम साहित्य का। ठीक, धार्मिक साहित्यों को फिर से तीन भागों में डिवाइड किया गया और यहाँ पर चलने से पहले संगम साहित्यों को देख लीजिए। देखिए, संगम साहित्य में प्रमुख रूप से शामिल रहे तिरुकुलर, सिलप्पाधिकारम और मणिमेखले और सबसे अंत में जीवक चिंतामणि। वहीं धर्मनिरपेक्ष साहित्य, इनके बारे में अंत में बात होगी या फिर अंत के ठीक पहले, यानी कि इसके ठीक पहले इसके बारे में बात होगी कि यह किस प्रकार के साहित्य थे। ठीक, और फिलहाल यहाँ बात करते हैं और जिनके बारे में चर्चा करना जरूरी है वे हैं धार्मिक साहित्य। ठीक, धार्मिक साहित्यों के बारे में बात करना और चर्चा करना इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि डायरेक्ट प्रश्न आते हैं। यहाँ देखिए, धार्मिक साहित्यों को फिर से तीन भागों में बांटा गया, ब्राह्मण साहित्य, बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य।
ब्राह्मण साहित्य को बाद में फिर से विभाजित किया गया और यहाँ पर आने से पहले प्रमुख बौद्ध साहित्य को जानिए तो देखिए, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, यह त्रिपिटक हैं जो कि बौद्ध साहित्य के हैं। उसके अलावा मिलिंद पलहो, बुद्ध चरित और दिव्यावदान प्रमुख रूप से बौद्ध साहित्य हैं। ठीक है, वहीं जैन साहित्य को जो है आगम कहा जाता था। क्या कहा जाता था? जैन साहित्य को आगम कहा जाता था। और इनमें प्रमुख रूप से जो प्रमुख जैन साहित्य थे वे थे परिशिष्टि पर्वन, भद्रबाहु चरित्र, भगवती सूत्र और कल्प सूत्र। आगे बात होती है इनके बारे में हमारी। फिलहाल यहाँ देखिए ब्राह्मण साहित्यों को। ठीक, ब्राह्मण साहित्यों को देखिए फिर से कई भागों में बांटा गया। ठीक है, कई भागों का मतलब दस भागों में ब्राह्मण साहित्य को बांट दिया गया, जिनमें वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, वेदांग, उपवेद, षडदर्शन, महाकाव्य, पुराण और स्मृतियाँ शामिल रहीं। ठीक है, वेदांग आपको कहीं नहीं मिलता जल्दी, तो देख लीजिए वेदांग छः होते हैं, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। ठीक है, षड दर्शनों में सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा शामिल है। चलिए आइए इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा जानने का प्रयास करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं ब्राह्मण साहित्यों में वेदों को। देखिए चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। हालांकि इन सब चीज़ों को लेकर के एक पूरा का पूरा लेक्चर आपके लिए बना करके दिया गया है और कोशिश यही करिएगा कि उस लेक्चर को आप लोग देख लीजिएगा, मैं प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा उसे, तो ज़रूर देख लीजिएगा। जो ज़्यादा डिटेल से जानकारी रहेगी तो आसानी होगी आपके लिए क्वेश्चन को हल करने में। फिलहाल यहाँ देखिए और छोटे-छोटे और शॉर्ट में हम लोग बात करते हुए चलते हैं। देखिए चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इन चारों वेदों को संयुक्त रूप से संहिता कहा जाता है या फिर वेद संहिता कहा जाता है। ठीक है, चारों जो वेद हैं इनको संहिता या फिर वेद संहिता कहा जाता है। चलिए बात करते हैं सबसे पहले ऋग्वेद के बारे में। तो ऋग्वेद का समय जो निर्धारित किया गया ना, वह लगभग लगभग पेन पंद्रह सौ से पंद्रह सौ ईसा पूर्व लेना कभी-कभी भूल जाता हूँ। ठीक है, पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हज़ार ईसा पूर्व का समय जो निर्धारित किया गया वह आपका ऋग्वेद के लिए निर्धारित किया गया। ठीक है, और अच्छा वेदों से हमको पता क्या चलता है, तो देखिए जो प्राचीन आर्य थे ना, उनके सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक तत्व के साथ साथ किसके किसके सामाजिक, क्यों अध्ययन कर रहे हैं हम लोग वेदों का, ठीक है, हमको क्या जरूरत पड़ गई, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक और उनके राजनीतिक जीवन के बारे में जानकारी मिलती है। किनके, जो प्राचीन आर्य लोग थे उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने का एकमात्र जो स्रोत है वह है वेद, ठीक है, जो कि चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ऋग्वेद की बात कर रहे थे हम लोग, जिसका समय हमने बताया 1500 ईसा पूर्व से लेकर के 1000 ईसा पूर्व तक का समय है ऋग्वेद का। और यह जो है ना दस मंडल में विभाजित है, ठीक है, कितने मंडलों में? दस मंडल में विभाजित है। और इन दस मंडलों में एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं और साथ ही साथ दस हज़ार पाँच सौ अस्सी ऋचाएँ हैं या श्लोक हैं, ठीक है। दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त और दस हज़ार पाँच सौ अस्सी ऋचाएँ हैं। और ऋग्वेद को पढ़ने वाले को, यानी कि ऋग्वेद का जो अध्येता होता है उसको बोला जाता है होत्री। क्या बोला जाता है? <clears throat> होत्री। और एक अन्य और महत्वपूर्ण तथ्य जानते रहिए कि जो ऋग्वेद है ना, ऋग्वेद का पहला और अंतिम बताया गया ना आपको, दस मंडल हैं, ठीक है। तो ऋग्वेद का जो पहला मंडल और जो अंतिम मंडल है ना, यह सबसे अंत में जोड़ा गया, यानी कि सबसे नवीन है, यह भी आप कह सकते हैं। प्रश्न में कभी-कभी हेर फेर किया जाता है और कह दिया जाता है कि जो पहला और दसवां मंडल है वह नवीन है, तो यहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूज मत होइए, जो पहला और अंतिम मंडल है, जो दस मंडल हैं ऋग्वेद के, उनमें पहला और अंतिम मंडल सबसे अंत में जोड़ा गया या सबसे बाद में लिखा गया था। अर्थात पहला और अंतिम मंडल दूसरा और आठवें मंडल से, दूसरे और नौवें मंडल से ज़्यादा नया अथवा नवीन है, ठीक है। सबसे पहले लिखे गए दो, दो से लेकर के नौ तक, उसके बाद उसमें दो और मंडल जोड़ दिए गए, जोड़ दिए गए, पहला और दसवां, ठीक है। मंडल मंडल ना याद रहे तो आप चैप्टर भी कह सकते हैं इसको, ठीक है, या भाग, बस याद करने के लिए लिखिएगा मंडल ही, ठीक है। तो अध्येता को तो बता दिया गया, होत्री कहा जाता है ऋग्वेद के, यानी कि जो ऋग्वेद को पढ़ता है उसको होत्री कहा जाता है। इसके अलावा कुछ प्रमुख मंडलों की अगर बात करें तो ऋग्वेद का तीसरा मंडल है वह सूर्य देवता को समर्पित है, ठीक है। हालाँकि वहाँ सूर्य देवता के नाम के रूप में प्रयोग किया गया है सविता का, ठीक है। तो तीसरा मंडल वह सविता को समर्पित है और इसी में गायत्री मंत्र का भी उल्लेख है। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी यह आप कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। फिर बात करते हैं ऋग्वेद के अन्य मंडलों की, तो जो नौवां मंडल है ऋग्वेद का वह सोम देवता को समर्पित है। और इसके अलावा जो ऋग्वेद का दसवां मंडल है वहाँ पर वर्ण व्यवस्था के बारे में बात की गई है, या यूँ कहें कि सर्वप्रथम वर्ण व्यवस्था की बात भी यहीं की गई है ऋग्वेद के दसवें मंडल में। कौन-कौन से चार वर्ण हैं, ठीक है, या फिर चातुर्य वर्ण भी बोलते हैं, ठीक है। जो वर्ण व्यवस्था है ना उसको चातुर्य वर्ण व्यवस्था भी बोला जाता है, इसको इस प्रकार से लिखा जाता है।
चातुर्य वर्ण व्यवस्था, ठीक है, या चातुर्य वर्ण समाज। यह बात की गई है ऋग्वेद के दसवें मंडल में सर्वप्रथम। चारों वर्णों के बारे में तो आपको पता ही होगा, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि ऋग्वेद के ब्राह्मण कितने हैं, ब्राह्मण क्या है, कैसे हैं, इनके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे। फिलहाल यहाँ देखते चलिए। तो देखिए ऋग्वेद में ना, ऋग्वेद के दो ब्राह्मण हैं जो कि हैं ऐतरेय और दूसरे नंबर पर हम देखते हैं, और या फिर दूसरे ब्राह्मण का नाम है कौशीतकी। क्या नाम है? कौशीतकी। कौशीतकी का एक अन्य नाम भी आपको देखने को मिलेगा या फिर प्रश्नों में पूछा जा सकता है, इसका नाम है शंखायन। कौशीतकी या शंखायन दोनों एक ही नाम है। ऋग्वेद के दो ब्राह्मण हैं, ऐतरेय और कौशीतकी या फिर शंखायन, ठीक। तो एक प्रमुख बात ऋग्वेद के बारे में यह भी है कि ऋग्वेद को जो है वह यूनेस्को के द्वारा U N E S C O कैसी संस्था है, कब स्थापना हुई थी, कमेंट बॉक्स में बताइए, नहीं पता है तो आगे बात की जाएगी इसके बारे में भी, ठीक है। छोड़ा कुछ नहीं जाएगा आपके लिए, निश्चिंत रहिए आप, ठीक है। तो यूनेस्को ने ऋग्वेद को जो है विश्व मानव धरोहर साहित्य के रूप में भी शामिल, अपने जो है विश्व मानव धरोहर के साहित्यों में शामिल किया है, ठीक है। यूनेस्को के द्वारा विश्व मानव धरोहर साहित्य के रूप में ऋग्वेद को शामिल किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं और बात करते हैं हम लोग अपने दूसरे वेद की, जिसका नाम है यजुर्वेद, ठीक है। तो यजुर्वेद में देखिए ज़्यादातर यजुर्वेद में किया क्या गया है कि यज्ञ जो होता था ना उस समय, यज्ञ जो होता था तो यज्ञों के संबंध में, यज्ञ के संबंध में जो नियम किस प्रकार के होंगे, मतलब कैसे यज्ञ करना है कैसे नहीं करना है, उनका विवरण किया गया, यानी कि नियमों या विधानों का संकलन किया गया है आपके यजुर्वेद में, ठीक है। तो इसलिए इसको क्या कहा गया, नियमों या विधानों का संकलन, और वो भी यज्ञ के संबंध में किया गया है, तो इस वजह से इसको कर्मकांडी वेद भी कहा जाता है। किसको? क्या कहते हैं, यजुर्वेद को कर्मकांडीय वेद भी कहा जाता है। किस कारण से? क्योंकि इसमें यज्ञों से संबंधित नियमों और विधानों का संकलन किया गया है। ऋग्वेद देखिए दो भागों में डिवाइड, यजुर्वेद देखिए दो भागों में बांटा गया है यजुर्वेद को। एक तो शुक्ल यजुर्वेद है और दूसरा भाग है इसका कौन सा आएगा शुक्ल के बाद बताइए, कृष्ण यजुर्वेद, ठीक है। एक अन्य बात जानिए कि यजुर्वेद जो है वह गद्य और पद्य यानी कि कविता और पैराग्राफ दोनों रूपों में है, ठीक है। ऐसे ऐसे लिखा भी हुआ है और कविता के रूप में भी कहा गया है। गद्य और पद्य दोनों रूपों में है, जिसमें शुक्ल यजुर्वेद जो है यह सिर्फ और सिर्फ पद्य में है, तो कृष्ण यजुर्वेद जो है वह पद्य और गद्य दोनों रूपों में है। ऋग्वेद का जो पुरोहित होता है या फिर जो ऋग्वेद का जो अध्येता होता है अथवा जो ऋग्वेद को पढ़ता है उसको अध्वर्यु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अध्वर्यु कहा जाता है। और ऋग्वेद के जो उपनिषद हैं उनमें उनको आप दे बांट लेंगे तो चार हो जाएंगे वे, और उन चारों के नाम हैं प्रमुख रूप से कठोपनिषद, कठोपनिषद, ये सब ऋग्वेद के उपनिषद हैं, ठीक है। कठोपनिषद पहले ऊपर का हटा दो तब लिखने में आसानी होगी। कठोपनिषद, ईशोपनिषद, श्वेताश्वर उपनिषद और सबसे अंत में बात कर की है मैत्रायणी उपनिषद। कितने उपनिषद हैं यजुर्वेद के? तो चार हैं, कठोपनिषद, ईशोपनिषद, श्वेताश्वर उपनिषद और मैत्रायणी उपनिषद, ठीक है। और जो ऋग्वेद का अंतिम अध्याय है, डायरेक्ट प्रश्न एक बार आया था इससे, PCS की परीक्षा में आया था, ठीक है। तो कि ऋग्वेद का जो अंतिम अध्याय है वह कौन सा है या फिर कौन सा उपनिषद है? तो ऋग्वेद का अंतिम अध्याय है उसका नाम है ईशावास्य उपनिषद, ईशावास्य उपनिषद। यह ऋग्वेद का अंतिम अध्याय है। एक बार जानते रहिए, हो सकता है रिपीट प्रश्न, रिपीटेड प्रश्नों में आ जाए, ठीक है। और ईशावास्य उपनिषद का जो संबंध है यह आध्यात्मिक चिंतन से है। किससे है? आध्यात्मिक चिंतन, ठीक है। ईशावास्य उपनिषद आध्यात्मिक चिंतन से संबंधित है। अगर बात करें ब्राह्मण की तो ऋग्वेद, ये ऋग्वेद की भांति जो है यजुर्वेद के भी दो ब्राह्मण हैं। ऋग्वेद के ही नहीं, ऋग्वेद का ऐतरेय और कौशिकी है, तो यजुर्वेद के जो दो ब्राह्मण हैं उनके नाम है शतपथ और दूसरा है तैतरीय, ठीक है, तैतरीय। चलिए बात करते हैं अपने अगले संहिता या फिर वेद के बारे में। संहिता तो नहीं होगी, संहिता संयुक्त रूप से इनको कहा जाता है, ठीक है। सामवेद के बारे में बात करते हैं, जिसमें देखिए साम का अर्थ होता है गान, ठीक है। और जो हमारे भारतीय संगीत का जो सात शब्द है ना, सा रे ग म प ध नी, कौन कौन सा? सा रे गा, गा नहीं ग है, ठीक है, म प ध और सबसे अंत में नी। यह सात के सातों स्वरों की उत्पत्ति जो है क्या यहीं से हुई है? सामवेद से ही हुई है, ठीक है। सात स्वर जो हैं इनकी उत्पत्ति जो है यहीं से हुई है। इस कारण ऋग्वेद को संगीत का स्रोत भी कहा जाता है अथवा भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। ऋग्वेद कह रहा हूँ, सॉरी, सामवेद को भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। सामवेद में देखिए 1875 ऋचाएं हैं, जिसमें ज़्यादातर ऋचाएं जो हैं वह ऋग्वेद से ही ली गई हैं। और इसके अलावा जो सामवेद का उद्गाता होता है या फिर जो सामवेद को पढ़ने वाला पुरोहित होता है उसको उद्गाता कहा जाता है, ठीक है। जो सामवेद को गाता है उसको उद्गाता कहा जाता है। और इसके प्रमुख उपनिषदों की बात करें तो ऋग्वेद, सामवेद के जो है दो उपनिषद हैं, एक तो है छांदोग्य और इसका दूसरा उपनिषद है जैमिनी। बात कर रहे हैं हम लोग सामवेद के उपनिषदों की, ठीक है। सामवेद के दो उपनिषद हैं, छांदोग्य और जैमिनीय, ठीक है। सामवेद के हैं ये दोनों, इधर उधर मत भटकिएगा, ठीक है। ब्राह्मण इसका तीन है, कौन कौन सा? तीन नहीं, दो ही ब्राह्मण है, पंचविश और षडविश, तीन बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। पंचविश और षडविश, दो ब्राह्मण हैं इसके, ऋग्वेद के, सामवेद के, पंचविश और षडविश। नेक्स्ट और अंत में बात करते हैं अथर्ववेद की, और वहाँ पर बात करने से पहले थोड़ा सा मैं जल ग्रहण कर लेता हूँ। वेदों के बारे में बात करते करते जल आ जाएगा, है कि नहीं, पानी पी लूँ। चलिए बात करते हैं सबसे अंतिम वेद की, जिसका नाम है अथर्ववेद, ठीक है। देखिए इसकी रचना ना सबसे अंत में की गई थी, यानी कि यह सबसे नवीन वेद भी होगा, ऐसे भी आप इसे कह सकते हैं, ठीक है। इसकी रचना की गई थी अथर्व और तथा अंगिरस ऋषि द्वारा। किसके द्वारा? अथर्व और अंगिरस ऋषि के द्वारा, ठीक है। इस कारण से इसका एक अन्य नाम आपको देखने को मिलेगा, अथर्वांगिरस। क्या नाम है इसका? अथर्वांगिरस वेद, यह भी कहा जाता है अथर्ववेद को, ठीक है। अथर्वांगिरस वेद भी कहा जाता है अथर्ववेद को। इस वेद में 731 सूक्त हैं, 20 अध्याय हैं और साथ ही साथ लगभग 6000 मंत्र हैं अथर्ववेद में, ठीक है। अथर्ववेद देखिए यह ब्रह्म ज्ञान से संबंधित है ही, ठीक है। किससे? ब्रह्म ज्ञान से तो संबंधित है ही। इसके अलावा यह वेद जो है धर्म, समाज निष्ठा और औषधीय, ध्यान दीजिएगा, औषधि प्रयोग, रोग निवारण, जादू टोना, आदि से भी संबंधित है। तंत्र मंत्र भी इसमें है, ठीक है। जादू टोना, तंत्र मंत्र इनसे भी संबंधित है। कौन सा वेद? अब वहाँ मत चले जाइएगा यजुर्वेद के पास, उसे कर्मकांडी बोला जाता है, इस वजह से वहाँ पर कर्मकांडी उसे बोला जाता है। उसमें इसलिए बोला जाता है क्योंकि उसमें यज्ञ से संबंधित नियमों एवं विधानों का संकलन है यजुर्वेद में, न कि उसमें जादू टोना, तंत्र मंत्र इन सब चीज़ों के बारे में बताया गया, ठीक है। तो देखिए औषधीय प्रयोग बताया गया है अथर्ववेद में, रोग निवारण के बारे में बताया गया है, जादू टोना, तंत्र मंत्र, इसको तो आप अपने मस्तिष्क में बैठा के रखिए कि औषधीय प्रयोग, रोग निवारण, जादू टोना, तंत्र मंत्र, यह सारी विद्याएं आपको सबसे अंत में देखने को मिलेंगी अथर्वांगिरस वेद या फिर अथर्व वेद में। बात करें अगर अथर्ववेद के उपनिषदों की, तो प्रमुखतया इसके तीन उपनिषद आपको मिलेंगे। एक का नाम है मुंडकोपनिषद, ठीक है, मुंडकोपनिषद। दूसरे का नाम है प्रश्नोपनिषद, प्रश्नोपनिषद, और तीसरा जो इसका उपनिषद है उसका नाम है मांडुक्योपनिषद, है कि नहीं। देखिए मुंडकोपनिषद अलग है और मांडुको मांडुक्योपनिषद अलग है, ठीक है। जिसमें से मुंडकोपनिषद से जो हमारा राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है सत्यमेव जयते, वहीं से लिया गया है। किससे? मांडुक्योपनिषद से नहीं, मुंडुक्योपनिषद से। कंफ्यूज मत होइएगा, मुंडकोपनिषद और मांडुक्योपनिषद दोनों ही अथर्ववेद के ही उपनिषद हैं, लेकिन मुंडकोपनिषद से सत्यमेव जयते को लिया गया है, जो कि हमारा राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है, ठीक है। यहीं अगर इनके अलावा आगे बात करें तो जो इसके ब्राह्मण हैं वह मात्र और मात्र कितने हैं बताइए? एक। सबके हमने दो दो पढ़े, लेकिन अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण है जिसका नाम है गोपथ, ठीक है। आगे और अंत में कि इसी वेद में सभा और समिति को प्रजापति की पुत्रियां बताया गया, यानी कि इनका महत्व और ज़्यादा बढ़ गया। सभा और समिति, इनको प्रजापति की दो पुत्रियां बताया गया इसी अथर्ववेद में। चलिए अब आगे बात करते हैं और देखते हैं ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषदों के बारे में। तो देखिए संहिता के बाद यहाँ से देखिए ज़्यादा आसान होगा आपके लिए। देखिए जो ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद हैं, इनका स्थान वैदिक संहिताओं यानी कि चारों वेदों के बाद आता है, जिसमें जो ब्राह्मण ग्रंथ है ना, यह वैदिक संहिताओं के, की व्याख्या के लिए गद्य रूप, गद्य स्वरूप में लिखे गए हैं और प्रमुख रूप से प्रत्येक वेद के हमने ब्राह्मण देखे। जैसे ऋग्वेद का हमने देखा ऐतरेय और कौशितकी, ठीक है। यजुर्वेद का हमने देखा शतपथ और तैत्तिरीय, सामवेद के ब्राह्मणों को हमने देखा पंचविश और षडविश, और सबसे अंत में अथर्ववेद का एक ब्राह्मण देखा गोपथ ब्राह्मण। अब अध्ययन क्यों आवश्यक हो जाता है इनका? तो देखिए उत्तर वैदिक कालीन समाज तथा संस्कृत के विषय में महत्वपूर्ण जानकारियां मिलती हैं हमको कहाँ से? ब्राह्मणों से, आरण्यक और उपनिषदों के माध्यम से।
आगे बात करते हैं वेदांग और सूत्रों की। तो वेदांग कितने हैं, मैप कहाँ गया हमारा, यह जान लीजिए। वेदांग आपको बताया गया छः, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त और छंद और ज्योतिष। और सूत्र कितने हैं बताइए, यह सूत्रों का अध्ययन क्यों आवश्यक है। देखिए यहाँ देखिए फिर से नीचे, वेदों को भली भांति समझने के लिए क्या किया गया, छह वेदांगों की रचना की गई, जिसमें शिक्षा में उच्चारण की विधि के बताया गया, ज्योतिष में भाग्यफल को बताया गया, कल्प वेदांग में कर्मकांडों को बताया गया और व्याकरण में शब्द की व्युत्पत्ति किस प्रकार से करनी है वह बताया गया। तो निरुक्त में भाषा संबंधी विज्ञान को बताया गया और सबसे अंत में छंद में चतुष्पदी श्लोकों के बारे में बताया गया है। ठीक है, ताकि हम वेदों का शुद्ध उच्चारण कर सकें, यज्ञ आदि कर सकें। ऐसा ना हो कि कुछ भी गलत रूप से उच्चारित करते जा रहे हैं और अपना यज्ञ संपन्न करवा दिया है कि नहीं। देखते होंगे आप लोगों को जब संस्कृत का अच्छे से ज्ञान होता है कुछ लोगों को, तो उनके यहाँ जो जब कथा वगैरह होती है तो जो पंडित जी आते हैं वह जब गलत उच्चारण करते हैं तो लोग उन्हें टोक देते हैं। ठीक है, किस कारण से पंडित जी गलत उत्पादन करते हैं? क्योंकि उन्होंने वेदांगों का भली भांति अध्ययन नहीं किया होता है। ठीक है, वहीं वैदिक साहित्यों को अक्षुण्ण बनाने के लिए सूत्रों की रचना की गई, जिनमें प्रमुख रूप से स्रोत सूत्र, गृह सूत्र और धर्म सूत्र रहे और इनसे हमें यज्ञ से संबंधित विधि विधानों, कर्मकांडों तथा राजनीति विधि एवं व्यवहार से संबंधित जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। आगे बात करते हैं महाकाव्यों की। यहाँ से देखिए इन्फोग्राफिक से ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। ठीक है, महाकाव्यों में प्रमुख रूप से दो महाकाव्य हैं, रामायण और महाभारत। अध्ययन क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है? तो देखिए महाकाव्यों में ज़्यादातर क्या होता है कि कुछ उन समय की घटनाओं के कुछ प्रमुख राजाओं को ले लिया गया और उनके बारे में भली भांति और विस्तार पूर्वक चर्चा की गई। हालांकि इनको जो है प्रमाणिक स्रोत नहीं माना जाता है क्योंकि इसमें कल्पनाओं का काफ़ी ज़्यादा समावेश होता है। ठीक, जैसे कि आप रामायण को देख लीजिए और महाभारत को देख लीजिए, इसमें पुष्पक विमान की बात की गई या कई प्रकार की ऐसी आ, क्या कहते हैं कल्पना कल, काल्पनिक चीज़ों की बात की गई जिनका तत्कालीन समय में होना थोड़ा सा विश्वास के परे होता है। ठीक है, हालांकि कुछ लोग इसके बारे में या फिर इन मतों से संबंध नए वो क्या कहते हैं असहमति भी रखते होंगे कि नहीं वह चीज़ें एग्जिट करती थी या एग्जिट नहीं करती थी। हमको देखिए इन सब पचड़ों में नहीं पड़ना है, हमको और आपको, हमको और आपको स्पष्टतया चीज़ों का अध्ययन करना है। और किस प्रकार से अध्ययन करना है कि हमारा एग्ज़ाम डन हो जाए। बाद में पूरा जीवन पड़ा है, रामायण और महाभारत पे चर्चा करते रहेंगे हम लोग आराम से, ठीक है। तो आगे बात करते हैं पुराणों की। तो प्रमुख रूप से देखिए पुराण जो है ना यह अट्ठारह है। कितने हैं पुराणों की कुल संख्या कितनी है, सीधे सीधे यह प्रश्न पूछा जाता है कभी कभी PCS की परीक्षाओं में, ठीक है। तो पुराणों की संख्या तो अट्ठारह है और प्रमुख पुराणों की बात करें तो विष्णु पुराण, भागवत पुराण, शिव पुराण, गरुड़ पुराण और मत्स्य पुराण भी है, ठीक है। और आदि हैं, अनेक हैं, कई पुराण हैं, अठारह पुराण है, अठारह के नाम जानना जरूरी नहीं है, ठीक है। पुराणों की रचना और इनके संकलनकर्ता जो थे वे थे लोमहर्ष, जो ऋषि थे लोमहर्ष वे, और इनके पुत्र थे उग्रश्रवा। इनके द्वारा पुराणों की रचना या फिर इनका संकलन किया गया महर्षि लोमहर्ष और उनके पुत्र उग्रश्रवा के द्वारा। पुराणों में भी जो मत्स्य पुराण है इसको सर्वाधिक प्राचीन और सबसे प्रामाणिक भी माना जाता है। किसको? तो मत, मत्स्य पुराण को, ठीक है। फिलहाल आगे बात करते हैं। एक अन्य चीज़ जानते रहिए कि पुराणों से ना हमको छठी शताब्दी ईसा पूर्व के पहले के, किसके? छठी शताब्दी ईसा पूर्व के पहले के इतिहास या फिर प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है और यह एकमात्र प्रामाणिक स्रोत भी है, ठीक है, एकमात्र स्रोत भी है। साहित्यिक स्रोतों की बात हो रही है, अब सिक्कों में मत चले जाइएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग ब्राह्मणेतर साहित्यों के बारे में। देखिए ब्राह्मणेतर साहित्य और ब्राह्मण साहित्यों के बीच में बहुत मामूली सा डिफरेंस है। ब्राह्मण साहित्य उन साहित्यों को कहा जाता है जो वेदों की प्रामाणिकता को मानते हैं और वेदों से संबंधित व्याख्याएं करते हैं। यहाँ नीचे आपने देखा हमने जो भी बातें की सब के सब वेदों से संबंधित रहीं। अब ब्राह्मणेतर साहित्य जो है ना यह वेदों को अप्रमाणित मानते हैं और साथ ही साथ वेदों से इतर धर्म की व्याख्या करते हैं, ठीक है। इनका मानना है कि वेद जो है वह अप्रमाणित हैं। तो ठीक है, बहुत मामूली सा डिफरेंस है, कुछ ज़्यादा खास है नहीं डिफरेंस इनके बीच में, थोड़ा सा जनरल नॉलेज है, जानते रहिए आप लोग। कभी कोई सामान्य व्यक्ति पूछ लिया तो आप बता सकते हैं, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले बौद्ध साहित्य की। तो बौद्ध साहित्यों, बौद्ध साहित्यों में जो है एक महत्वपूर्ण तथ्य शब्द आता है जिसका नाम है त्रिपिटक, ठीक है। बौद्ध ग्रंथों के संदर्भ में एक त्रिपिटक की हमेशा चर्चा होती है। तो यह त्रिपिटक है क्या? तो देखिए जो शुरू के तीन है यानी कि सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, इनको संयुक्त रूप से त्रिपिटक कह दिया जाता है, ठीक है। और इनके बारे में अगर अलग से बात करें थोड़ा-थोड़ा सुत्त पिटक, विनय पिटक या फिर अभिधम्म पिटक के बारे में, तो चलिए शुरू से देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सुत्त पिटक की, ठीक है। तो सुत्त पिटक जो है यह धार्मिक सिद्धांतों से संबंधित है, बुद्ध धर्म के सिद्धांतों से संबंधित है।
और इसमें बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है। किसमें? सुत्त पिटक में उपदेशों का या फिर धर्मोपदेशों का संग्रह है, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है सुत्त पिटक में। वहीं विनय पिटक जो है यह संघ में रहने के लिए यानी कि संघ से संबंधित नियम और आचार आदि की व्याख्या या फिर आदि के बारे में बताया गया है संघ में रहने के लिए। किसमें? विनय पिटक में। और सबसे अंत में अभिधम्म पिटक जो है यह बुद्ध दर्श, बुद्ध धर्म के दार्शनिक सिद्धांतों की व्याख्या या फिर दार्शनिकता के बारे में बताता है बुद्ध धर्म के। बाकी अभी आगे जब धर्मों के बारे में चर्चा होगी तो इन सब के बारे में आराम से हम लोग बात करेंगे। वहीं अगर इनके ऐतिहासिक स्रोतों के संबंध में अगर बात करें कि किस प्रकार से बुद्ध धर्म जो है वह इतिहास, प्राचीन इतिहास के स्रोतों के रूप में उपयोग किए जाते हैं, तो देखिए बुद्ध धर्म से संबंधित दो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं, जैसे कि उनका नाम है दीपवंश और महावंश। ये सभी बौद्ध ग्रंथ हैं, ठीक है। इन दी-, दीपवंश और महावंश दोनों ही पाली भाषा में लिखे गए हैं, ठीक है। ज़्यादा ब-, जो बुद्ध जो बुद्ध ध-, ग्रंथ है ना, वे सभी पाली भाषा में ही लिखे गए हैं, या जानते रहिए, ठीक है। तो दीपवंश और महावंश भी पाली भाषा में ही है और इनसे हमें मौर्यकालीन इतिहास के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलता है। किसके बारे में? मौर्यकालीन इतिहास के बारे में। वहीं अगला जो आप देखेंगे यहाँ पर मिलिंद पन्हो जो लिखा हुआ है, यह, यह नागसेन द्वारा रचित है और इसमें जो हिंद यवन शासक था मिनांडर, इसके शासनकाल के बारे में हमको जानकारी मिलती है, ठीक है। आगे अगर बात करें थोड़ी बहुत और, तो देखिए हमने पढ़ा है और हम जानते हैं कि बुद्ध धर्म आगे चलकर दो संप्रदायों में महत्वपूर्ण रूप से विभाजित हुआ, एक तो हीनयान और दूसरे था महायान। अगर इनसे संबंधित कुछ प्रमुख ग्रंथों की बात करें तो हीनयान से संबंधित था कथावस्तु और महायान से संबंधित था ललित विस्तार। ग्रंथों के नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ललित विस्तार और दिव्यावदान। देखिए कथा वस्तु में जो है महात्मा बुद्ध के जीवन चरित्र के साथ साथ अनेक कहानियों का वर्णन किया गया था, ठीक है। महात्मा बुद्ध का जो जीवन चरित्र है वह कहानियों के माध्यम से वर्णित किया गया, ठीक है। और यह हीनयान संप्रदाय से संबंधित एक बौद्ध ग्रंथ है। वहीं ललित विस्तार, चूंकि महायान जो थे उन्होंने बुद्ध को देवता के रूप में मान लिया था, तो इस कारण जो है ललित विस्तार में बुद्ध को देवता माना गया और उनके जीवन तथा उनके कार्यों का चमत्कारिक रूप में वर्णन किया गया। वहीं दिव्यावदान में आपको मिलेगा अशोक के द्वारा, अशोक के उत्तराधिकारियों से लेकर के पुष्यमित्र शुंग तक, पुष्यमित्र जो शुंग था इसके समय तक के सभी शासकों के विषय में सूचनाएं मिलेंगी, ठीक है। अशोक से लेकर के पुष्यमित्र शुंग तक के जो शासक थे उनके बारे में जानकारी हमको दिव्यावदान से मिलती है।
चलिए आगे देखते हैं और बात करते हैं जैन साहित्य को। देखिए, जैन साहित्य को संयुक्त रूप से कहा जाता है आगम, ठीक है। जो जैन ग्रंथ या जैन साहित्य हैं इनको, जैसे उसका त्रिपिटक था वैसे इसमें आगम कहा जाता है जैन साहित्य को। प्रमुख जैन साहित्यों में परिशिष्टि पर्वन, भद्रबाहुचरित, भगवती सूत्र और कल्पसूत्र हैं, जिसमें कि कल्पसूत्र से हमको जैन धर्म के प्रारंभिक इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। कहाँ से प्रारंभिक इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है जैन धर्म के? तो कल्पसूत्र से, ठीक है। किसने इसको लिखा था? तो कल्पसूत्र को लिखा था भद्र बाहु ने, ठीक है। यह सब इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, डायरेक्ट प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं और अक्सर और सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा एक एक चीज़ को। चलिए आगे बात करते हैं और अब देखते हैं लौकिक साहित्यों के बारे में। लौकिक साहित्य कौन कौन से साहित्य हो गए बताइए। देखिए, लौकिक साहित्य का मतलब ऐसे साहित्य जो कि ऐतिहासिक हो, ठीक है, यानी कि जिनकी प्रामाणिकता सिद्ध हो, ऐतिहासिक होते हैं ऐसे साहित्य। अर्ध ऐतिहासिक भी हो सकते हैं, ठीक है, अर्ध जरूरी नहीं ऐतिहासिक ही हो, अर्ध ऐतिहासिक भी हो सकते हैं। सामान्य जनजीवन लोगों, सामान्य जनजीवन से जुड़े लोगों की कहानियाँ होती हैं इनमें। हो सकता है राजा महाराजा ये भी हो, हो सकता है या राजनीति से संबंधित किताब हो, हो सकता है किसी व्यक्ति का चरित्र बताया गया हो। अभी एग्जाम्पल से आप समझेंगे। पहले यहाँ देखिए लौकिक साहित्य होते क्या हैं, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें इसकी यह ऐतिहासिक हो सकते हैं, अर्ध ऐतिहासिक हो सकते हैं लौकिक साहित्य, और इसके अलावा यह जीवनियों के रूप में यानी कि किसी की आत्मकथा भी हो सकती है, ठीक है। तो देखिए जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में अगर हम देखें तो कल्हण ने जो राजतरंगिणी लिखी थी, क्या लिखी थी? राज तरंगड़ी जो लिखी थी कल्हण कल्हण ने, यह भी एक प्रकार का लौकिक साहित्य है और इसमें हमको कश्मीर का इतिहास देखने को मिलता है, ठीक है। कल्हण की यह जो राजतरंगिणी थी, यह जो है अपनी तरह का पहला प्रयास था संस्कृत भाषा में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध रूप में लिखने का। याद रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, संस्कृत भाषा में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध लिखने का यह पहला प्रयास था कल्हण का राजतरंगिणी, जिसमें कि आदिकाल से लेकर के ग्यारह सौ इक्यावन तक का समय, ग्यारह सौ इक्यावन तक, ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी तक का कश्मीर का इतिहास लिखा गया था और क्रमबद्ध रूप में लिखा गया था। वहीं अगर दूसरी बात करें तो जैसे कि हम लोग देखते हैं कौटिल्य का अर्थशास्त्र हो गया अथवा पाणिनि का अष्टाध्यायी हो गया, मुद्रा राक्षस हो गई आदि अनेक ग्रंथ हो गए, ठीक है। तो इन ग्रंथों के बारे में एक छोटी सी लिस्ट यहाँ दी हुई है, इनको आप लोग देख लीजिए। सीधा वहीं मिलते हैं हम लोग, सीधे यहाँ देखिए।
जानते रहिएगा और ध्यान रखिएगा इन सब नामों को। देखिए, अष्टाध्यायी को जो है पाणिनि ने लिखा था और यह, यह एक व्याकरण ग्रंथ है। मुद्रा राक्षस विशाख दत्त ने लिखी थी, जिसमें कि यानी कि मुद्रा राक्षस में हमको मौर्य काल के बारे में जानकारी मिलती है। वहीं पतंजलि ने जो है महाभाष्य लिखा, जो कि अष्टाध्यायी पर टीका था, ठीक है। अष्टाध्यायी पर टीका क्या है? पतंजलि महाभाष्य है और लिखा किसने था? पतंजलि ने। और इसमें पुष्यमित्र शुंग के विषय में हमको जानकारी मिलती है। वहीं कथा सरित सागर जो कि मौर्य काल के शासन से संबंधित है, इसको सोमदेव ने लिखा था। तो क्षेमेंद्र रचित बृहत कथा मंजरी में भी मौर्य शासनकाल के विषय में ही जानकारी मिलती है। आगे बात करें अगर कौटिल्य के अर्थशास्त्र की, तो यह एक राजनीति की पुस्तक है और इसमें भी हमको मौर्य शासनकाल के बारे में जानकारी मिलती है। कामंदक रचित नीतिसार में गुप्त काल राजतंत्र पर प्रकाश पड़ता है या फिर गुप्त काल के बारे में जानकारी दी गई है। वहीं कालिदास की मालविकाग्निमित्रम में शुंग वंश के बारे में जानकारी मिलती है। आगे देखेंगे तो मृच्छकटिकम शूद्रक द्वारा जो लिखा गया है, इसमें भी गुप्त काल के समाज का वर्णन किया गया है। तो बाणभट्ट रचित हर्ष चरित्र में हर्ष की उपलब्धियों का वर्णन किया गया है। संध्याकर नंदित रचित रामचरित में भगवान राम वाले नहीं, ठीक है, बंगाल का एक शासक था रामपाल, उसकी जीवन कथा को लिखा संध्याकर नंदी ने रामचरित के नाम से, ठीक है। तो पृथ्वीराज रासो को चंद्रबरदाई ने लिखा और इसमें पृथ्वीराज चौहान की विजयों के बारे में या और उपलब्धियों के बारे में बताया गया। राजतरंगिणी के बारे में हमने चर्चा कर ही ली। चलिए वहीं चलते हैं अपने इन्फोग्राफिक के पास और देखते हैं और बात करते हैं विदेशी साहित्यों अथवा विदेशी यात्रियों के विवरण के बारे में और इनके क्रम को। हालांकि यहाँ पर भी एक छोटा सा बना करके बता दिया गया है इन्फोग्राफिक या फिर मैप, लेकिन वहाँ पर कुछ ज़्यादा डिटेल में है तो वहीं मैप के पास चलते हैं, थोड़ा आसानी होगी हमको समझने में। तो देखिए, जो भी यात्री आए अलग-अलग देशों से, यानी कि यूनान, रोम, चीन या फिर अरब से, यह सभी जब आए तो आए, जाते वक्त और या फिर कुछ लोग यहीं रुक कर ही इन्होंने अलग-अलग प्रकार की भारत से संबंधित अपने भारत में रहने वाले अपने अनुभवों को लेकर के एक अलग-अलग किताबें लिखी, ठीक है। कुछ किताबें काल्पनिक रहीं, जैसे कि टेसियस जो कि ईरान का राजवैद्य था, ठीक है, टेसियस, टेसियस यह एक ईरान का राजवैद्य था और इसने जो पुस्तक लिखी थी ना, वह कल्पित कहानियों या फिर काल्पनिक कहानियों पर ही आधारित थी, इसलिए यह अविश्वसनीय बुक हो जाती है टेसियस रचित यह बुक, ठीक है। और आगे अगर बात करेंगे तो हेरोडोटस की बात करते हैं, ठीक है, इसकी बात करते हैं हेरोडोटस की। तो हेरोडोटस को आपको पता ही है कि हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है, फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है हेरोडोटस, हेरोडोटस को। और इसकी एक बुक थी प्रमुख रूप से, और इसका नाम याद रखिएगा, डायरेक्ट पूछा जाता है, बुक का नाम है इसके हिस्टोरिका। टेसियस की बुक इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है तो जानना जरूरी नहीं है, ठीक है। हिस्टोरिका छोटी-छोटी असल में टेसियस ने कहानियाँ लिखी थी, ठीक है, कल्पनाओं के आधार पर, कोई एक पर्टिकुलर किताब नहीं समझ में आई उसकी।
ठीक है, तो हिस्टोरिका लिखा था हेरोडोटस ने और इसे इसी कारण से इतिहास का पिता कहा जाता है। और अपनी इस हिस्टोरिका में हेरोडोटस के द्वारा भारत और फ्रांस के संबंधों के बारे में बात की गई थी। ठीक है, आगे अगर बात करें तो सिकंदर के साथ कुछ विद्वान, कुछ लेखक आए थे। किसके साथ? सिकंदर के साथ। और उनके नामों में, उनके नाम है निर्याकस, यहाँ दिया हुआ है, हाँ है तो निर्याकस, अरिस्टोबुलस और एक अन्य विद्वान आया था जिसका नाम था आने सिक्रिटस। ठीक है, आने सिक्रिटस। यह सभी जो है ना, निर्याकस, अरिस्टोबुलस और आने सिक्रिटस, यह सभी सिकंदर के साथ भारत आए थे और लेखक ही थे। इसके अलावा सिकंदर के बाद, ठीक है, सिकंदर के बाद प्रमुख रूप से तीन लोग आते हैं भारत में। कौन-कौन से थे वे तीन लोग? एक तो था मेगस्थनीज, ठीक है, कौन था? मेगस्थनीज, ठीक है। इसकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक थी जिसका नाम था इंडिका। ठीक है, यह जो है सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था मेगस्थनीज, सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था मेगस्थनीज। और बुक का नाम तो आपको बता ही दिया गया है इंडिका। और इंडिका में मौर्ययुगीन समाज एवं संस्कृतियों के बारे में मेगस्थनीज द्वारा लिखा गया था। किसके बारे में? तो मौर्य काल के बारे में हमको जानकारी मिलती है मेगस्थनीज की इंडिका से, जो कि सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं सिकंदर के बाद आने वाले एक अन्य लेखक की जिसका नाम है डायमेकस। ठीक है, डायमेकस भी जो है सीरिया के नरेश अंतियोकस का, या फिर एंटियोकस आता है लिखा हुआ कहीं कहीं, इसको एंटियोकस अथवा, ठीक है, अंतियोकस भी कहा जाता है, अंतियोकस, अलिक सुंदर भी कहीं कहीं इसका नाम आपको मिलेगा लिखा हुआ। ठीक है, तो जो सीरियन नरेश अंतियोकस था उसका राजदूत था डायमेकस, और यह बिंदुसार के दरबार में आया था। ठीक है, बिंदुसार के दरबार में आया था। और एक अन्य की बात हम लोग कर रहे थे, उसका नाम था डायोनीसियस। क्या नाम था? डा-, डायरेक्ट प्रश्न आता है, इन सबसे ध्यान रखिएगा आप लोग। फिर से मैं कई बार इस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ, इसका मतलब है आपको इनको दिमाग में अपने बैठा के रखना है इन सब का नाम। ठीक है, डायोनीसियस। ठीक है, यह कौन था? तो यह मिस्र, मिस्र के राजा, मिस्र नरेश टालमी फिलाडेल्फस। किसका? टालमी फिलाडेल्फस, इसका राजदूत था और जो बिंदुसार के दरबार में आया था। कुछ स्रोतों में बताया गया कि यह अशोक के दरबार में आया था, लेकिन मोटा मोटी जानिए यह बिंदुसार के ही दरबार में आया था। ठीक है, डायनोसियस। ठीक है, फिर से जान लीजिए डायनोसियस। मेगस्थनीज जो है वह सेलुकस निकेटर का राजदूत था, इसने इंडिका लिखी। डायमेकस जो है वह, अ, सीरिया के नरेश अंटियोकस का राजदूत था जो कि बिंदुसार के दरबार में आया। और डायनोसियस यह मिस्र के राजा टालमी फिलाडेल्फस का राजदूत था और बिंदुसार के दरबार में आया था। ठीक है, सबसे अंत में बात करते हैं, अभी हम यूनान और रोम के लेखकों की बात कर रहे हैं, ठीक है। सबसे अंत में बात आती है टालमी की, ठीक है, किसकी? टालमी की। देखिए टालमी की एक पुस्तक थी जिसका नाम था जियोग्राफी। हिस्ट्री के बुक में जियोग्राफी जानते रहे, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है ये जियोग्राफी, ठीक है। और इसके अलावा एक अज्ञात लेखक की पुस्तक है, ठीक है, इस पुस्तक के लेखक का नाम नहीं पता है किसी को अभी तक, और पुस्तक का नाम तो पता है, पुस्तक का नाम है Periplus of the Erythraean Sea, Periplus of the Erythraean Sea, जिसमें हमको महत्वपूर्ण भारत के जो है महत्वपूर्ण भौगोलिक स्थिति के बारे में और व्यापारिक वस्तुओं के बारे में, मतलब किन किन प्रकारों का व्यापार, किन किन वस्तुओं का व्यापार और किस प्रकार से व्यापार होता था, इन सब के बारे में हमको जानकारी मिलती है इस अज्ञात लेखक द्वारा लिखित Periplus of the Erythraean, Erythraean Sea. ऐसा माना जाता है कि जो इसका लेखक था वह एक नाविक था और व्यापारी भी था, ठीक है। चलिए आगे और नेक्स्ट बात करते हैं चीनी लेखकों के बारे में। देखिए चीनी लेखक भारत उस समय क्यों आए, व्यापार करने के उद्देश्य से तो नहीं। चीन में क्या हुआ था ना, उस समय बुद्ध धर्म काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो गया था। तो हुआ क्या, जो चीन के विद्वान थे, बुद्ध धर्म के जो लोग थे चीन में जो बुद्ध धर्म को मानने वाले थे, वह भारत आए बुद्ध धर्म से संबंधित शिक्षाओं को ग्रहण करने के लिए और बुद्ध के जन्मस्थली अथवा बुद्ध के द्वारा, बुद्ध के द्वारा दिए गए उपदेशों अथवा बुद्ध के पदचिन्हों अथवा बुद्ध, बौद्ध धर्म से संबंधित अन्य जानकारियों को इकट्ठा करने के लिए और बौद्ध तीर्थ स्थानों पर विचरण अथवा उनको देखने और दर्शन करने के लिए ये आते हैं इस हेतु भारत। और जब यहाँ आए तो यह जब जाए गए अपने यहाँ तो उनके द्वारा भी कुछ न कुछ अपनी यात्रा वृत्तांत को लिखा गया, अपने यात्रा के बारे में लिखा गया और लोगों को बताया गया कि ऐसी ऐसी चीज़ें हुई या ऐसी ऐसी चीज़ों को उन्होंने देखा। इसी संबंध में हम चीनी लेखकों की किताबों को देखते हैं। जैसे कि सबसे पहले बात की गई फाहियान की, जो कि पाँचवीं सदी में भारत आया था और यह चंद्रगुप्त द्वितीय, किसके दरबार में? चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसका एक उपनाम था विक्रमादित्य, विक्रमादित्य, इसके द, इसके शासनकाल में यह भारत आया था, ठीक है। इसने भारतीय समाज, संस्कृति तथा आर्थिक स्थिति पर प्रकाश डाला था। और उसके बाद बात करेंगे हम दूसरे लेखक की, जिसका नाम है ह्वेन सांग, ठीक है।
ह्वेनसांग फाहियान के बाद सातवीं सदी में भारत आता है और उस समय भारत में हर्षवर्धन का शासनकाल चल रहा था, ठीक है। किसका? हर्षवर्धन का समय था उस समय। और इसने अपनी एक रचना लिखी सी यू की, ठीक है। हर्ष ह्वेनसांग की रचना का नाम है सी यू की, ठीक है। ह्वेनसांग के बाद जो है भारत, देखिए ऐसा नहीं भागा जा रहा है, ठीक है, आपको आराम से और विस्तार पूर्वक जब इन सब शासकों के बारे में बात करेंगे तो इनसे संबंधित जो भी लेखक या जो भी राइटर, जो युद्ध वगैरह जो भी चीज़ें हुई हैं वह आराम से वहाँ पर बताया जाएगा। यहाँ पर मोटा मोटी आपको देखिए यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि अध्ययन के स्रोतों के बारे में बात हो रही है। अभी हमें अध्ययन, हमने अध्ययन शुरू नहीं किया है, अभी उनके स्रोतों के बारे में, मतलब अपना बेस तैयार कर रहे हैं हम लोग, आगे तो लंबी लड़ाई लड़नी है, ठीक है। तो चलिए देखिए, ह्वेनसांग तो सातवीं सदी में आया था। ह्वेनसांग के बाद जो है सातवीं सदी के अंत में, ठीक है, सातवीं सदी के अंत में भारत आता है इति सिंह। इति सिंह भारत आया तो भारत में उस समय नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमाशील, विक्रमाशीला विश्वविद्यालय, यह सब थे। तो इत सिंह द्वारा अपने विवरण में इन विश्वविद्यालयों के बारे में बात की गई थी। चलिए और आगे चलते हैं और सबसे अंत में बात करते हैं अरब से आने वाले लेखकों के बारे में। तो अब अरबी लेखक भारत क्यों आ गए? तो अरब से जो भी लोग आए वे सब व्यापारी वर्ग से थे, ठीक है। ये भी अपने देश वापस गए। तो वहाँ पर जब ये वापस गए तो इन्होंने भी भारतीय समाज और संस्कृतियों के बारे में वहाँ के लोगों को बताया लेखों के माध्यम से। कुछ तो व्यापारी आए थे और कुछ जैसे सिकंदर के साथ वो आ गया था निर्याकस, अनेसिक्रिटस और अरिस्टोब्यूलस, ये सब आए थे। निर्याकस, अरिस्टोब्यूलस और बताइए आनेसिक्रिटस, ये सब जो आए थे। उसी प्रकार से अन्य आक्रमणकर्ताओं के साथ भी जो अरबी आक्रमणकर्ता थे उनके साथ भी कुछ लेखक भारत आए थे, ठीक है। जैसे कि महमूद गजनवी के साथ जो है आए थे, क्या नाम है उनका, अलबरूनी जी आए थे ना, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, अलबरूनी आए थे, ठीक है। अलबरूनी आया था महमूद गजनवी के साथ ग्यारहवीं सदी के आसपास। इसने एक पुस्तक लिखी तहकीक हिंद, तहकीक ए हिंद। वहीं अलबरूनी द्वारा लिखित एक और पुस्तक थी जिसका नाम है किताब बुल हिंद, जिसका अनुवाद हम देखते हैं तो क्या होता है, भारत की खोज। यह किसके साथ आया था अलबरूनी, बताइए? अलबरूनी आया था महमूद गजनवी के साथ, ग्यारहवीं सदी में आया था अलबरूनी। कब आया था? ग्यारहवीं सदी में, ठीक है। देखिए जो ज़्यादातर अरबी, जो ज़्यादातर अरबी लेखक थे ना, यह सभी जो है आए थे पूर्व मध्यकाल के समय, ठीक है। तो इनके द्वारा जो लेख लिखे गए ना, उनके माध्यम से हमें भारतीय समाज के, हमें जो है पूर्व मध्यकालीन भारतीय समाज की संस्कृति और विषयों के बारे में जानकारी मिलती है, यानी मध्यकाल के ठीक पहले के बारे में, ठीक पहले भारत की सामाजिक और संस्कृति के बारे में हमको जानकारी, समाज और संस्कृति के बारे में हमको जानकारी मिलती है इन अरबी लेखकों के माध्यम से। ठीक है, तो हमने अलबरूनी की बात कर ली जिसकी पुस्तक थी तहकीक हिंद और किताबुल हिंद। तो देखिए तहकीक हिंद जो इसकी पुस्तक थी ना, तहकीक ए हिंद, इसका सन 1888 में एडवर्ड सांची द्वारा अंग्रेजी अनुवाद भी किया गया था। किसके द्वारा? एडवर्ड सांची के द्वारा। आपको पता है अंग्रेजों ने काफ़ी ज़्यादा भारतीय किताबों का अनुवाद भी किया था। ठीक है, तहकीक हिंद तो अरबी भाषा में लिखा था, लेकिन बाद में 1888 में एडवर्ड सांची ने तहकीक हिंद का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद कर दिया। और बात करते हैं कुछ अन्य विद्वानों के बारे में, तो एक और प्रमुख रूप से नाम आता है इब्न बतूता का। इब्न बतूता ने एक यात्रा वृत्तांत लिखा था, यानी कि अपने यात्रा का एक विवरण लिखा था जिसका नाम था रिहला। क्या नाम था? रिहला। ठीक है, फिर से और सही से लिख देता हूँ ताकि आपको याद रहे। इब्न बतूता का यह यात्रा वृत्तांत अथवा यात्रा विवरण था जिसका नाम था रेहला। यह चौदहवीं सदी के आसपास अथवा चौदहवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप की सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के बारे में जानकारियाँ प्रदान करता है। ठीक है, कुछ अन्य विद्वानों के बारे में बात करें तो निजामुद्दीन फरिश्ता, हसन हसन निजाम या फिर सुलेमानी अथवा अल बिलादुरी, यह सब अरबी लेखक थे जो उस समय तत्कालीन समय में भारत आए थे। ठीक है, प्राचीन भारत के बारे में बात कर रहे हैं अथवा पूर्व मध्यकालीन भारतीय भारत के बारे में जब हम अध्ययन करेंगे तो इन विद्वानों को देखेंगे। ठीक है, अब इब्न बतूता को देखिए, इब्न बतूता को ना मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली में काजी के पद पर भी नियुक्त किया था। यह एक छोटा सा फैक्ट है, जानते रहिए। इब्न बतूता को काजी के पद पर मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा नियुक्त किया गया था। ठीक है, कहाँ के काजी के पद पर? तो दिल्ली के काजी के पद पर। और बाद में मोहम्मद बिन तुगलक ने ही इसे अपना राजदूत बनाया, किसे? इब्न बतूता को, और इसे चीन भेज, चीन भी भेजा था। ठीक है, तो फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही है। अपने अगले लेक्चर में हम बात करेंगे प्राचीन भारतीय इतिहास के विकास क्रमों की, यानी कि प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक कालों के बारे में, और उनका किस हिसाब से पार्टीशन हुआ या फिर किस हिसाब से उनको अलग-अलग करके रखा गया। ठीक है, तो फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion, और ऐसे ही लगातार साथ बने रहिए और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए, धन्यवाद।